ऐसा क्यों होता है कि एक Paper Cut एक रेगुलर कट से ज्यादा दर्द करता है?
ये नहीं हो सकता।
क्या आप जानते हैं कि फिल्म के ट्रेलर्स को उनका नाम कैसे मिला?
अरे मेरे को क्या मालूम।
बर्ड्स अक्सर एक we formation में ही क्यों उड़ती हैं?
मैं नहीं जानता और गांव में भी किसी को नहीं पता।
इन सब सवालों के जवाब जानेंगे हम आज के एपिसोड में। हेलो दोस्तों, मेरा नाम है हिमांशु और मैं आपका स्वागत करता हूं अपने चैनल पर जिसका नाम है wowmazzing facts, जहां आप जानेंगे कुछ amazing facts जिन्हें देखकर आप कहेंगे वाओ। अगर आप पहली बार इस चैनल पर आए हैं तो welcome, and अगर आप लौट कर आए हैं तो welcome back. दोस्तों, बिना कोई देरी किए शुरू करते हैं हमारा सबसे पहला फैक्ट। ऐसा कितनी बार हुआ है कि एक छोटा सा Paper Cut अचानक से आया और आपको दर्द में छोड़कर चला गया? और क्या आपने कभी नोटिस किया है कि एक Paper Cut का पेन रेगुलर कट्स के पेन से ज्यादा देर तक आपको इफेक्ट करता है?
ये कैसे हो सकता है?
दोस्तों, ऐसा इसलिए होता है क्योंकि हमारे हाथों और चेहरों में बाकी बॉडी पार्ट से ज्यादा नर्व्स होती हैं। ये सभी नर्व्स ऑलमोस्ट एक इलेक्ट्रिक केबल की तरह होती हैं जो हमारे ब्रेन और बॉडी के बाकी हिस्सों में इंफॉर्मेशन पहुंचाती हैं।
आदमी है कि कबूतर?
तो अब आपको कभी हाथ या टंग या फेस पर कोई Paper Cut होता है तो उस एरिया में सारे नर्व्स उससे इफेक्ट होते हैं, और क्योंकि वो नर्व्स इतने डेंसली पैक्ड होती हैं तो दर्द भी ज्यादा होता है। और तो और पेपर कट्स यूजुअली ज्यादा डीप नहीं होते कि ब्लड क्लॉट्स या कोई गहरी चोट दे सकें, वो यूजुअली स्किन के सरफेस पर ही होते हैं। दोस्तों, अगर कट ब्लीड ज्यादा करे या स्किन के अंदर थोड़ा डीप जाए तो उसको रिपेयर करना इजी होता है आपकी इम्यून सिस्टम के लिए।
ओ।
लेकिन अगर स्किन के सरफेस पे ही हो तो वो इफेक्टेड नर्व एंडिंग्स खुली रह जाती हैं और जल्दी ठीक नहीं हो पाती।
अभी खत्म नहीं हुआ है।
इसलिए पेपर कट्स नॉर्मल कट से ज्यादा पेन करते हैं। दोस्तों, अब बात करते हैं मूवी ट्रेलर्स की।
क्यों नहीं?
यार आपको तो मुझे पता नहीं, पर अगर मैं थिएटर में फिल्म देखने जाता हूं तो पांच से दस मिनट पहले ही वहां पहुंच जाता हूं ताकि कोई ट्रेलर मिस ना हो जाए।
अच्छा बात नहीं है।
I think theatre में फिल्म देखने की आधी एक्साइटमेंट तो उस बड़ी स्क्रीन पे ट्रेलर्स देखने में आती है।
मैं क्या करूं फिर, जॉब छोड़ दूं?
पर क्या आपको पता है कि हम उन्हें ट्रेलर क्यों बुलाते हैं?
Good question, you are a good question.
वो इसलिए दोस्तों क्योंकि पहले ये ट्रेलर्स फिल्म खत्म हो जाने के बाद थिएटर में दिखाई जाते थे, पहले नहीं, क्योंकि ये फिल्म के बाद दिखाए जाते थे। ये पूरा सीक्वेंस ऑलमोस्ट एक ट्रेल जैसा होता था, इसलिए इसका नाम ट्रेलर पड़ गया।
भाई पैसा हो तो क्या कुछ नहीं हो सकता।
लेकिन अब तो ये फिल्म से पहले दिखाए जाते हैं, तो क्या अब हम फिल्म्स को ट्रेलर बुला सकते हैं?
ऐसा नहीं होगा।
दोस्तों, बात करते हैं हमारे अगले फैक्ट की। क्या आपने कभी नोटिस किया है कि आपका हर बॉडी पार्ट ठंड से कितना इफेक्टेड होता है?
नहीं।
लेकिन क्या आपने कभी सोचा है कि हमारे आईज को कभी ठंड क्यों नहीं लगती या इतना फर्क नहीं पड़ता?
तेरे को इससे क्या मतलब है, तू निकल यहाँ से।
इसकी वजह है हमारी आईज का डिजाइन। यस, हमारी आईलैशेस, आईलिड्स और टीयर्स ये इंश्योर करते हैं कि हमारी आईज कोल्ड टेम्परेचर में भी सही सलामत रहें। और तो और सॉल्ट वाटर को फ्रीज होने के लिए नॉर्मल वाटर से थोड़ा ज्यादा टाइम और ज्यादा ठंडे टेम्परेचर की जरूरत पड़ती है। इसलिए हमारे सॉल्टी टीयर्स ठंडे से ठंडे क्लाइमेट में भी हमारी आईज को ठीक रखते हैं।
अबे तो वो तो अच्छी बात है ना। ये तो अच्छी बात है ना।
तो अगर आपने कभी वंडर किया हो कि क्यों हमें आंखों में ठंड नहीं लगती, now you know. दोस्तों, हमारा अगला fact is related to birds. क्या आपने कभी एक बर्ड के ग्रुप को एक साथ उड़ते हुए देखा है?
ये क्या मजाक है?
मैं भी ये क्या पूछ रहा हूं, जरूर देखा होगा। अगर नहीं देखा तो एक बार शाम को आसमान में नजर घुमाकर देखिएगा, अगर ज्यादा धुआं ना हो तो।
ना ना, अरे नहीं, हम हम का है, शर्म आती है।
एंड आप जानेंगे कि ऑलमोस्ट हर टाइप की बर्ड्स एक पर्टिकुलर फॉर्मेशन में उड़ती हैं, एक वी शेप की फॉर्मेशन में और कभी कभी जे शेप की फॉर्मेशन में भी। दोस्तों, इन फॉर्मेशंस को बोलते हैं स्केन फॉर्मेशन। पर दोस्तों, क्या आपको पता है कि ये फॉर्मेशन सिर्फ बर्ड्स यूज नहीं करते, बल्कि किसी वॉर के टाइम पर मिलिट्री भी इस फॉर्मेशन को यूज करती है। पर ऐसा क्या है इस फॉर्मेशन में?
ए बताना बताना बता भाई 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 मेरा भाई बताना भाई, प्लीज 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 बताना मेरा, बता बता बता।
तू सुन के क्या करेगा यार, तू क्या बोलेगा? अच्छा अच्छा अच्छा,
एक बेसिक वजह तो यह है कि वी शेप में रहने से हर किसी को अपने सामने क्लियरली दिखाई देता है। लेकिन इससे भी अमेजिंग एक और रीजन है। रिसर्चर्स के अकॉर्डिंग जब आगे वाली बर्ड अपने विंग्स फ्लैप करती है तो एक वॉर्टेक्स ऑफ एयर बनाती है, मतलब कि अपने विंग से विंड को एक सर्कुलर शेप देती है, जो कि उसके पीछे वाली बर्ड के लिए काफी हेल्पफुल होता है। ऐसा इसलिए क्योंकि वो पीछे वाली बर्ड को कम प्रेशर यूज करना पड़ता है उड़ने के लिए, एंड सिमिलरली उसके पीछे वाली बर्ड को उससे कम एनर्जी स्पेंड करनी पड़ती है, एंड उसके भी पीछे वाली बर्ड को और भी कम एनर्जी यूज करनी पड़ती है।
आप कह रहे हैं तो ठीक ही होगा।
इस फॉर्मेशन का नतीजा यह होता है कि जो बर्ड we formation के टॉप पर होती है वो सबसे ज्यादा एनर्जी यूज करती है एंड जनरली सबसे स्ट्रांग भी होती है, और जो बर्ड्स फॉर्मेशन के एंड में होते हैं वो सबसे कम एनर्जी यूज करते हैं।
खुश हो गया तू? खुश हो गया? साला बी ए पास।
Who knew कि बर्ड्स नेचुरली इतनी ज्यादा स्मार्ट हो सकती हैं। दोस्तों, अब बात करते हैं सभी यंगस्टर्स के फेवरेट फास्ट फूड की, पिज्जा,
भगवान के लिए छोड़ दीजिए मुझे।
बट मोर स्पेसिफिकली Dominos की। दोस्तों, क्या आपको पता है कि डोमिनोज के लोगो के पीछे एक काफी मीनिंगफुल रीजन है? नाइनटीन सिक्सटीज़ में टॉम मॉनघैन नाम के बिजनेसमैन ने डोमिनिक्स पिज्जा नाम का रेस्टोरेंट खरीदा था, लेकिन उसके पास डोमिनिक नाम यूज करने के राइट्स नहीं थे, तो उन्होंने उसका नाम थोड़ा छोटा करके डोमिनोज रख दिया।
क्या बात है।
इनफैक्ट यह आइडिया उनको रेस्टोरेंट के डिलीवरी बॉयज ने ही दिया था। इसका यह फायदा हुआ कि डोमिनिक्स के पुराने कस्टमर्स थे वो भी रिटेन हो गए और टॉम मोनाघैन को लोगो का आइडिया भी मिल गया। डोमिनोज का लोगो एक स्क्वायर शेप में है जो कि एक पिज्जा बॉक्स को रिजेंबल करता है, लेकिन उस बॉक्स पर जो तीन डॉट्स बने हैं उसका मतलब जानते हैं आप? वो तीन डॉट्स रिप्रेजेंट करते हैं डोमिनोज की पहली तीन ब्रांचेस को जो कि टॉम मोनाघैन ने खरीदी थी।
उनका आइडिया था कि जैसे जैसे ब्रांचेस बढ़ती आएंगी वैसे वैसे वो और डॉट्स ऐड करते जाएंगे। बट डोमिनोज को थोड़े ही टाइम में इतना सक्सेस मिला कि इतनी डॉट्स फिट होने का कोई चांस ही नहीं था, इसलिए उन्होंने ये आइडिया ड्रॉप कर दिया
देखा आपने लापरवाही का नतीजा है।
और उन्हीं तीन डॉट्स को रिटेन किया। एंड thank God उन्होंने ये आइडिया ड्रॉप किया। आज दुनिया भर में इतने डोमिनोज की ब्रांचेस हैं, I doubt कोई भी पिज्जा बॉक्स उन सबको फिट कर पाएगा। दोस्तों, आपको फिल्में थिएटर पर देखना पसंद है या अपने टीवी पर?
रुला दिया ना बेचारी को, अब तो खुश है ना आप?
आप जहां भी देखना पसंद करें, I think हम सब इस बात से एग्री कर सकते हैं कि स्नैक्स मूवी का मजा और भी ज्यादा बढ़ा देते हैं। और सबसे कॉमन मूवी स्नैक है पॉपकॉर्न। लेकिन क्या आप जानते हैं कि एक ऐसी भी जगह है जहां स्नैक्स के ऑप्शन में पॉपकॉर्न के साथ साथ ड्राइड एंट्स भी मिलती है, चींटियां। जी हां, ये जगह है कोलंबिया। कोलंबिया के कुछ हिस्सों में ड्राइड एंड स्पाइस्ड एंट्स एक काफी कॉमन मूवी स्नैक है।
ये सब क्या देखना पड़ रहा है?
एंट्स को रोस्ट करो, उन पर थोड़े स्पाइसेस डालो और शायद उनका फ्लेवर इतना अच्छा हो जाता है कि वहां के लोग इस स्नैक को बेहद पसंद करते हैं।
अरे शर्म करो।
वाह, मैंने बहुत तरह के स्नैक्स देखे हैं पर ये पहले नहीं सुना था। I think मैं पॉपकॉर्न से ही काम चला लूंगा। इस वीडियो का एंड करते हैं एक फैक्ट से जो कि है अपने अर्थ से रिलेटेड। क्या आपको पता है कि डायनासोर्स के जमाने में एक साल में ज्यादा दिन होते थे और दिन का ड्यूरेशन भी थोड़ा कम होता था?
तूने क्या मेरे को ये ना समझाई क्या?
सत्तर मिलियन साल पहले जब डायनासोर्स का टाइम चल रहा था तब एक साल में तीन सौ बहत्तर दिन होते थे और एक दिन में लगभग तेईस घंटे होते थे। ये सब इंफॉर्मेशन एंशिएंट फॉसिल्स पर रिसर्च कर कर निकाली गई है। दोस्तों, इसका मतलब है कि all over these years earth की रोटेशन स्पीड तो चेंज हुई ही है, बल्कि वो स्लो भी हो गई है।
तू समझा? हाँ। नहीं, तू समझा नहीं।
लेकिन दोस्तों, इससे पहले कि आप कंफ्यूज हो जाएं, मैं ये क्लैरिफाई कर देता हूं, रोटेशन की स्पीड डेफिनेटली स्लो हुई है, लेकिन आज भी अर्थ उतना ही टाइम लगाती है सन के चक्कर मारने में जितना उस वक्त लगाती थी। बस फर्क इतना है कि दिन की लेंथ लंबी होती जा रही थी, जिसकी वजह से साल में दिन भी कम हो गए। क्या इसका मतलब यह है कि आगे चलकर चांसेस हैं कि दिन और लंबे हो जाएंगे और साल में दिन और कम?
ये मैं होने नहीं दूंगा।
वेल, क्या पता, मुझे बस इतना पता है कि हमें आज तो इस बात की फिक्र करने की कोई जरूरत नहीं है।
ठीक है भाई, मैं चलता हूँ।
Okay okay bye, okay bye.
okay भाई।
दोस्तों, ये था हमारा आज का एपिसोड। कैसा लगा आपको कमेंट में बताना मत भूलिएगा। क्या आपको भी कोई इंटरेस्टिंग सा फैक्ट पता है? अगर हाँ तो भाई वेट क्या कर रहे हैं, हम सबको बताइए कमेंट सेक्शन में। अगर आज की वीडियो आपको पसंद आई हो तो please hit the like button and channel को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। मैं आपको मिलूंगा अगली वीडियो में और भी वाव amazing facts के साथ। Until then, take care.